हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे रेडमी फ़ोनों के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके फिंगरप्रिंट लॉक के बारे में। ओके, कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक का सेटअप करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करें आप लोग, सेटिंग्स में जाइए, उसके बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। पैटर्न पिन पासवर्ड, सबसे पहले हमें यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल लेना है। तो जो भी पासवर्ड रहेगा हम यहाँ पे डाल लेते। गॉट it किया हमने, ये हो गया पासवर्ड डाल के। फिर से एक बार कंफर्म यहाँ पे कर लेते हैं। उसके बाद जैसे कि अभी हमारे फ़ोन में क्या है कि पावर बटन में फिंगरप्रिंट है। ओके, तो यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ, आप लोग को दिख देखिए मैं अपने फ़ोन में तो कर रहा हूँ ये सब चीज़ें, बट आप लोग को दिखाई नहीं देगी क्योंकि ये जो फीचर रहता है ना, मतलब सिक्योरिटी के कारण देखने को नहीं मिलता। ओके, तो यहाँ का देखने को मिलता तो अच्छी बात है। तो यहाँ पे हमने इसको डाल लिया, अपना फिंगरप्रिंट को ऐड कर लिया है। अब यूज़ फिंगरप्रिंट फॉर पे क्लिक करके हम इसको प्राइवेसी पासवर्ड पे यूज़ कर सकते हैं, ऐप लॉक पे यूज़ कर सकते हैं, या फिर कुछ पेमेंट वाले ऐप पे यूज़ कर सकते हैं। ओके, और चाहे तो आप लोग एक से ज़्यादा और भी फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं, या फिर इसको डिलीट करना चाहे तो रिमूव भी कर सकते हैं। ओके, तो ये तरीका है फिंगरप्रिंट लॉक को ऐड करने का। आ, वैसे Xiaomi के लगभग सभी फ़ोनों में आ, बटनों में ही फिंगरप्रिंट देता है, कहीं पर भी होगा, अगर इन डिस्प्ले में भी होगा तो भी इसी टाइप का आप लोग सेटअप कर लेना है। ओके, कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें कमेंट्स करके बोल सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.